दोस्तों नमस्कार, हमारे APA palm analysis चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हाथ में बनने वाला विदेश यात्राओं के रेखाओं के बारे में। आपके हाथ में विदेश यात्रा का योग है या नहीं, इसके बारे में, और अगर आप विदेश में सेटल होना चाहते हैं तो वो रेखाएं कौन सी होती है जो foreign settlement दिलाती है, तो ये सभी प्रकार के बातें इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए, अगर जानकारी अच्छा लगे तो कृपया Like ज़रूर करें। दोस्तों जब भी बात आता है विदेश यात्रा के बारे में या foreign settlement के बारे में, तो हाथ में चंद्र पर्वत को मुख्य तौर पर देखा जाता है, क्योंकि चंद्र मन का कारक होने के साथ साथ यात्राओं का भी कारक माना जाता है। हाथ की ये वाला एरिया चंद्र पर्वत का होता है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में चंद्र पर्वत पर कुछ इस प्रकार के रेखाएं हो जो हाथ के किनारे से आती हुई पाई जाए, या मणिबंध के ओर से कोई रेखाएं चंद्र पर्वत की तरफ आती हो, इस तरह के रेखाएं व्यक्ति को यात्रा कराता है। अगर रेखाएं बहुत छोटी हो जो हाथ के किनारों पर ही रह जाए, तो ऐसा व्यक्ति यात्रा के लिए सोचता तो है मगर यात्रा कर नहीं पाता। मगर रेखाएं थोड़ी बड़ी हो तो व्यक्ति खूब यात्राएं करता है। ज़्यादा लंबी दूरी की यात्रा यानी विदेश यात्रा के लिए इस रेखा में से किसी रेखा को लंबी होना ज़रूरी होता है जो हाथ के किनारों से चंद्र पर्वत के ऊपर तक आ जाए, तो ऐसा व्यक्ति समुद्र के मार्ग से या किसी भी प्रकार से विदेश यात्रा करता है। किसी भी यात्रा रेखा के अंत पर क्रॉस का निशान बन जाए इस तरह से, तो इसे अच्छा नहीं माना जाता। ये यात्रा में दुर्घटना की संभावनाओं को दर्शाता है। इसके अलावा यात्रा रेखा पर स्टार या दीप का निशान बने तो इसे भी अच्छा नहीं माना जाता। किसी भी यात्रा रेखा पर स्क्वायर का निशान बन जाए तो ऐसे व्यक्ति यात्राओं से होने वाली दुर्घटनाओं से बचता है। यात्रा रेखा पर त्रिकोण का निशान बने, यात्रा रेखा पर त्रिकोण का निशान बने तो ऐसे व्यक्ति की लंबी दूरी की यात्रा काफ़ी शुभ, सफल और फायदे दिलाने वाला होता है। वैसे चंद्र पर्वत पर इंडिविजुअली इस तरह से कोण बन जाए या त्रिकोण का साइन बने या फिर दो त्रिकोण मिलकर काइट जैसी या डमरू जैसी साइन बन जाए या फिर फिश का साइन बने, इस तरह से फिश बन जाए, जैसे आपको दिखाना चाहता हूँ, जैसे इस तरह से फिश का साइन बने तो भी ऐसा व्यक्ति विदेश यात्रा करता है। संभावित ऐसे व्यक्ति की यात्रा किसी धर्म स्थल या तीर्थ यात्रा का होता है। यात्रा रेखा आगे चलकर भाग्य रेखा से जुड़ता है। ये भाग्य रेखा है जो शनि पर्वत पर पहुंचता है और यात्रा रेखा आगे चलकर भाग्य रेखा से जुड़ जाए तो ऐसे व्यक्ति की भाग्य उदय यात्राओं से होता है। अर्थात ऐसे व्यक्ति एक बार विदेश जाने के बाद भाग्य का मार्ग खुल जाता है या विदेशों से संबंधित कारोबार के लिए व्यक्ति को आर्थिक उन्नति होता है और व्यक्ति लगातार यात्राएं करता है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यात्रा रेखा आगे चलकर जीवन रेखा से मिलता है, हाथ की ये वाली रेखा जीवन रेखा होता है और यात्रा रेखा आगे चलकर जीवन रेखा से मिल जाए तो ये व्यक्ति को निश्चित रूप से foreign settlement दिलाती है। ऐसे व्यक्ति घर से दूर विदेशों में जाकर बसता है, मगर ध्यान रहे ये रेखा जीवन रेखा को काटनी नहीं चाहिए। कोई भी यात्रा रेखा जीवन रेखा को काटे तो इसे शुभ नहीं माना जाता। ये खतरे का संभावनाओं को भी दर्शाता है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में चंद्र पर्वत से कोई यात्रा रेखा निकलकर बुध पर्वत पर जाए, इस तरह से बने या ऐसे बन जाए, छोटी वाली उंगली के नीचे बुध पर्वत का एरिया होता है और कोई रेखा चंद्र पर्वत से उठकर बुध पर्वत के तरफ जाए या जाने की कोशिश करे तो ऐसे व्यक्ति निश्चित रूप से विदेश यात्रा करता है। अब यात्राएं भी विभिन्न प्रकार का हो सकता है, इसका भी अनुमान लगाया जा सकता है। जैसे इस प्रकार के यात्रा रेखा से कोई ब्रांच निकलकर, शाखा निकलकर सूर्य पर्वत के तरफ जाए, ये अनामिका उंगली के नीचे सूर्य पर्वत का एरिया होता है, ये वाला एरिया, और इस मुख्य यात्रा रेखा से कोई ब्रांच निकलकर सूर्य पर्वत के तरफ जाने से ये इस बात की संकेत होता है ऐसे व्यक्ति की विदेश यात्रा व्यक्ति को सम्मान, प्रसिद्धि, ख्याति दिलाने वाला होता है। इस मुख्य यात्रा रेखा से कोई ब्रांच निकलकर शनि पर्वत के तरफ जाए, मध्यमा उंगली के नीचे शनि पर्वत का एरिया होता है, तो ऐसे व्यक्ति की यात्रा व्यापार से संबंधित यानी बिजनेस के सिलसिले में होता है। इस प्रकार के कोई शाखा निकलकर गुरु पर्वत पर जा पहुँचे, चाहे ऐसे बन जाए या फिर इस तरह से बन जाए, तर्जनी उंगली के नीचे गुरु पर्वत का एरिया होता है, तो ये इस बात की संकेत होता है ऐसे व्यक्ति की विदेश यात्रा शिक्षा और ज्ञान प्राप्त करने के उद्देश्य में होता है।
अगर कोई यात्रा रेखा आगे चलकर मंगल पर्वत पर जा पहुँचे, हाथ की ए वाला एरिया निम्न मंगल का होता है, तो ये दर्शाता है ऐसे व्यक्ति की विदेश यात्रा साहसिक कार्य से संबंधित होता है, जैसे किसी भी प्रकार के स्पोर्ट्स हो गया, खेलकूद से संबंधित सिलसिलों में या और भी जितने भी प्रकार के साहसिक कार्य होता है उसमें से किसी भी उद्देश्य के लिए व्यक्ति की विदेश यात्राएं होता है। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ में चंद्र पर्वत से कोई शाखा शुक्र पर्वत पर जा पहुँचे, या मान ले शुक्र पर्वत से कोई रेखा निकलकर चंद्र पर्वत पर जा पहुँचे, तो भी ऐसे व्यक्ति की यात्राएं विभिन्न प्रकार का हो सकता है। ऐसे व्यक्ति घूमने फिरने के उद्देश्य में भी विदेश यात्राएं करता है या कला संस्कृति से जुड़ी, नृत्य संगीत से जुड़ी सिलसिलों में व्यक्ति विदेश यात्राएं करता है। ये सब के अलावा हाथ में जीवन रेखा से भी यात्राओं के बारे में पता चलता है। हाथ की ये वाला रेखा जीवन रेखा होता है। यदि किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा से पतली पतली रेखाएं निकलकर चंद्र पर्वत के तरफ जाए इस तरह से, तो भी ऐसे व्यक्ति जीवन में काफ़ी बार विदेश यात्राएं करता है। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा अंत में जाकर दो मुख में विभाजित हो जाए, जैसे ये जीवन रेखा है और यहाँ से विभाजित होकर एक शाखा चंद्र पर्वत के तरफ चला जाए, ये मून mount यानी चंद्र पर्वत का एरिया है, तो ऐसे व्यक्ति जीवन में काफ़ी बार विदेशी यात्राएं करता है और foreign settlement का संभावनाएं भी बनता है। ऐसा अक्सर देखा जाता है कोई व्यक्ति किसी भी काम के सिलसिले में घर से दूर जाता है, चाहे नौकरी के सिलसिले में हो या किसी भी अन्य कारण से विदेश जाता है, और फिर वहाँ पर जाकर परमानेंट सेटल हो जाता है और फिर हाथ में चंद्र पर्वत से निकलने वाली भाग्य रेखा भी मौजूद हो, तो ऐसे व्यक्ति की उन्नति घर से दूर जाकर ही होना संभव होता है, ये इसके बारे में दर्शाता है। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा शुक्र पर्वत को घेरती हुई मणिबंध के तरफ जाए, हाथ की ये वाला एरिया शुक्र पर्वत का होता है, और साथ में जीवन रेखा से एक शाखा निकलकर चंद्र पर्वत के तरफ न जाकर शुक्र पर्वत के तरफ जाए इस तरह से, तो ऐसे व्यक्ति की यात्राएं तो खूब होता है मगर foreign settlement नहीं हो पाता। ऐसे व्यक्ति घूम फिर कर वापस अपना जन्म स्थान पर ही लौट आते हैं और ज़िंदगी की आखिरी समय अपनी जन्म स्थान पर ही गुजरता है। और जब किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा चंद्र पर्वत के तरफ झुकी हुई पाई जाए या फिर जीवन रेखा अंत में जाकर चंद्र पर्वत के तरफ मुड़ जाए जिसका अलग से कोई शाखाएं ना हो, तो फिर ऐसे व्यक्ति निश्चित रूप से घर से दूर विदेश जाकर ही बसते हैं और फिर वापस अपने देश लौट के कभी नहीं आते। ऐसे व्यक्ति की जन्म स्थान कहीं और होता है और जीवन की अंत किसी दूसरे देश में जाकर ही होते हुए देखा जाता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी यात्रा रेखा और foreign settlement के बारे में। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को Like करें और अगर चैनल में पहली बार आए हैं तो इस चैनल को भी subscribe करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल ऑल पर भी क्लिक करें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।